राकेश रोशन की डायरेक्टेड फिल्म कोई मिल गया में राज सक्सेना का किरदार निभाने वाले रजत बेदी इन दिनों पर्दे से गायब हैं। आखिर वो कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं, आइए जानते हैं। रजत बेदी कोई आउटसाइडर नहीं थे, बल्कि उनके परिवार का हर एक शख्स इस फील्ड से जुड़ा हुआ था। इनका जन्म 23 अक्टूबर 1970 को मुंबई में हुआ था। यह फिल्म मेकर नरेंद्र बेदी के बेटे और लेखक राजेंद्र बेदी के पोते हैं। दोनों ही अपने समय में जानी मानी शख्सियत रहे हैं। पिता ने तो कई बड़ी फिल्मों को डायरेक्ट किया था, जिसमें जवानी दीवानी, बेनाम, अदालत और रफू चक्कर जैसी फिल्में शामिल हैं। वहीं रजत की मां का नाम वीना है और वह भी बहुत अच्छी राइटर है। रजत बेदी की बड़ी बहन ईला बेदी दत्ता हैं, जो मशहूर राइटर हैं, कई फिल्में और टीवी शोज़ लिख चुकी हैं। इनके बड़े भाई मानिक बेदी हैं, जो एक्टर हैं। कुल मिलाकर रजत बेदी का बैकग्राउंड काफ़ी अच्छा रहा है। बचपन में ही उनके पिता का निधन हो गया था। माँ ने ही तीनों बच्चों की परवरिश अकेले की थी। फिल्म में आने से पहले उन्होंने अपना ग्रेजुएशन और स्कूलिंग पूरी की। उन्नीस सौ चौरानवे में रजत को मालूम हुआ कि मुंबई में एक कॉन्टेस्ट हो रहा है, जिसका नाम था मैन हंट कॉन्टेस्ट। इसमें उन्होंने हिस्सा लिया। पर्सनालिटी उनकी अच्छी खासी थी। उन्होंने इस कॉन्टेस्ट को जीता। इसके बाद इन्हें लगा कि इनको कई सारी फिल्में मिलेंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिर इन्होंने रमेश सिप्पी को डायरेक्ट करना शुरू किया। इसके बाद इन्हें एक डेब्यू मूवी मिली, जिसका नाम था 2001। इसमें इन्होंने तब्बू के अपोजिट लीड रोल निभाया था और इसी से डेब्यू किया था। फिर इन्होंने जोड़ी नंबर वन इंडियन जैसी कई तमाम फिल्मों में काम किया। इसके बाद 2003 में राकेश रोशन की डायरेक्टेड और रितिक रोशन, प्रीति जिंटा स्टारर फिल्म कोई मिल गया आई, जिसमें इन्होंने राज सक्सेना का किरदार निभाया। हालांकि इससे इन्हें पहचान नहीं मिली। इन्होंने बताया था बाद में कि इनके कई सीन्स काट दिए गए थे और मूवी के प्रमोशन से भी उनको बाहर कर दिया गया था। इससे वह बहुत मायूस हो गए थे, डिप्रेशन तक में चले गए थे। रजत ने इसके बाद फिल्में छोड़ने का फैसला किया। हालांकि उन्होंने कई फिल्में की, लेकिन उसके बाद वो कनाडा शिफ्ट हो गए, जहां उन्होंने कंस्ट्रक्शन का बिजनेस किया। हालांकि फिर वहां मन नहीं लगा तो फिर वापस लौट।